हेलो दोस्तों आज इस वीडियो में हम सुत्र निखिलम द्वारा गुणा करना सीखेंगे तो सुत्र निखिलम से किस तरह से गुणा किया जाता है वो इस वीडियो में आपको बताऊंगा तो मैंने यहाँ पर 20 total 20 क्यूशन लिए हैं जिसमें जो बुक में क्यूशन दिये गये हैं एक्सरसाइज के वो भी है और जो एक्जामपल है वो भी है और जो कक्सिया आठ की डेस वरक है जिसमें निखिलम सुत्र द्वारा गुणा करने का जो क्यूशन दिया गया है वो सभी क्यूसन मैंने इसमें लिये हैं तो इस तरह से टोटल मैंने 20 क्यूसन लिये हैं जिनको मैं one by one करके आपको सभी सरल करके बताऊंगा अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेला आइकन का बटन जरूर द तीन संख्याओं का गुणा करना है और वो भी सुत्र निखिलम द्वारा गुणा करेंगे तो व्यदिक गनित में हमें तीन टाइप के क्यूसन दिये गए हैं एक है उधरवतिर्यक भ्याम सुत्र द्वारा गुणा करना दूसरा है निखिलम द्वारा और तीसरा जो है वो दवजान कवीदी है, तो चेप्टर नमबर फाइफ है, व्यदि गनित कक्षिया आठ में, उसमें ये तीन टाइप के हमारे पर में क्यूसन है, तो उधरवति देख ब्यामद्वारा गुणा करना वो मैंने पीछे की वीडियो में बता दिया है, अगर आपको देखना हो तो इ फाइस्ट क्यूसन में 101, 102 और 103 का गुणा करना है, चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर हमें गुणा करना है, 101 गुणा, 102 गुणा, 103 इन तीन संख्याओं का गुणा करना है, तो इन तीन संख्याओं को हम पहले करम में लिखेंगे, 101 उसके नीचे लिखेंगे 102, उसके नीचे लिखेंगे 130 तो यहां पर यह हमारी संख्या है तो इसके उपर नाम भी लिखेंगे संख्या और दूसरा आता है विचलन विचलन में हमें यहां पर तीन संख्या लिखनी है यहां पर तीन संख्या है तो इसके सामने भी तीन संख्या है आएगी विचलन कब लिखेंगे विचलन लिखने के लिए पहले आपको आधार मानना होगा एक होता है आधार और एक होता है उपदार ये दो चीज हम माननेंगे तो वेसे तो आधार और उपदार के क्यूशन अलग अलग है लेकिन मैं एक वीडियो में आपको अधार और रूप अधार दोनों चीज़ है वो समझा दूँगा तो देखिए सबसे पहले मात करते हैं अधार अधार हम कौन-कौन सी संख्या को अधार मान सकते हैं देखे जीरो को हम अधार मान सकते हैं दस है उसको अधार मान सकते हैं उसके बाद में आता है 100, उसके बाद में आता है 1000, उसके बाद में आता है 10,000, इस तरह से हम अधार मान सकते हैं, इनके बीच में तो संख्या हैं उनको अधार नहीं मान सकते हैं, यानि कि जैसे कि यहां पर 5 आ गया, 9 आ गया, 8 आ गया तो उनको हम अधार नहीं मान सकते हैं, 10 और 100 के बीच में काफी संख्याई आती है, 10 के 20 भी आता है, 30 भी बहुत सारी संख्याई आती है लेकिन उनको अधार नहीं मान सकते हैं, अधार में सिरफ हमें 0, 10, 100, 1000, 1000 इस तरह की संख्याई हैं अधार में ले सकते हैं, तो सबसे पहले ये तो मैंने एक्जम्पल के लिए यहाँ पर अधार क्या मानने देखे अधार मानने से पहले आपको देखना होगा कि हमारी संख्या क्या है हमारी संख्या 101, 102, 103 जो कि 100 नंबर के 5 में है यानि कि जो 100 अंक है उसके 5 की संख्या है यानि कि 100 के बाद में 101 आता है 102, 103 या आते है यानि कि ये सबी संख्य कहां किसके नजदीक है तो हम मान सकते हैं कि 100 के नजदीक है तो अधार इसमें हम क्या ले सकते हैं जिसके नजदीक होगी वो ही इसमें अधार लेंगे तो हमने अधार लिया इसमें 100 ले लिया ये हमारा अधार हो गया चलिए उसके मान में उपधार अंक उपधार अंक एक ऐसा अंक लेंगे जिसको अगर अधार से गुना किया जाए तो वो संख्या गुना होने के बाद में भी 101, 102 और 103 के नजदीक ही रहे तो अगर हम मैं यहाँ पर इसके जगा उपधार के जगा अगर दो ले लेता हूँ तो यहाँ पर देखे सो को फिर दो से अगर गुना करें तो दो सो दो सो इन संख्याओं से बहुत दूर हो जाएगी तो हम यहाँ पर क्या लेंगे एक ही लेंगे यानि कि 100 को 1 से गुणा किया तो कितना आएगा 100 ही आएगा तो देखे यहाँ पर हमने 100 को 1 से गुणा किया 100 अब यहाँ पर जो संख्या आई है उससे हमें यह देखना है विचलन ग्याद करना है तो विचलन कैसे निकालेंगे यहाँ पर क्या है 100 है तो 100 से यह कितना ज्यादा है यह एक ज्यादा है तो हम प्लस एक लिखेंगे अगर कम होगा तो उसे माइनस एक लिखेंगे यहाँ पर 100 से यह संख्या कितनी बड़ी है तो प्लस दो बड़ी है यानि कि 2 ज्यादा है, 100 से ये संख्या कितनी ज्यादा है, तो 3 ज्यादा है, तो प्लस 3 लिखेंगे, ज्यादा होगी तो प्लस का चिन, अगर कम होती है तो माइनस का चिन लगाने, इस तरह से हम आधार, उपाधार इन सभी को लिखेंगे, उसके बाद में विचलन ग्याद कर लेंगे तो इसके जो सामने संख्या एक है उसको इसके अंदर नहीं जोड़ना उसके अलावा दो और तीन जो रह गया उनको हम जोड़ेंगे तो ये प्लस दो है और ये प्लस तीन है इनको हम जोड़ेंगे ध्यान रखना है जो भी संख्या लेंगे उसके सामने वाली संख्य नहीं जोडनी है, बाकि जो संख्या रह जाती है वह यू संख्या जोडनी है जैसे हमने 101 लिया, उसके सामने एक आता है तो वह तो इसमें नहीं जोड延ेंगे उसके अलावा 2 और 3 ये दोनों इसमें जोड देंगे उसके बाद में सलेश का चिन लगाएंगे और उसके देखें यहाँ पर जो हमने संख्या लिखी है यहाँ पर हमें उपदर अंक भी लिखना पड़ता है यानि कि पहली संख्या होती है उसके उपदर अंक कितना है यहाँ पर एक तो यहाँ पर हम एक लिखेंगे और उसका स्क्वाइर लगाएंगे फिर यहां पर भी हम क्या लिखेंगे ओपादर अंक एक है तो यहां पर हम एक लिखेंगे उसका square नहीं लगाना यहां पर square लगेगा यहां पर सिरफ उपादर अंक यह लिखा जाएगा उसके बाद में break it लगाएंगे फिर हम क्या करेंगे जो विचलन हमारा है एक, दो, तीन इनको हम बारी-बारी गुना करेंगे बारी-बारी कैसे करना है कि एक को हमने दो से गुना किया दोनों ही प्लस की संख्या है तो एक को हमने दो से गुना किया कितना आएगा दो फिर हम लगाएंगे प्लस का चिन फिर हम 2 को 3 से गुणा करेंगे 2 को 3 से गुणा किया तो 6 आ गया फिर प्लस का चिन लगाएंगे फिर इस 3 को और 1 को गुणा करेंगे तो कितना आएगा 3 इस तरह से हम बारी बारी इसको गुणा करेंगे उसके बाद में फिर सिलेस का चिन लगाएंगे याद रखना है कि यहाँ पर अगर 3 संख्या हो तो इस तरह से कॉलम भी यहाँ पर 3 ही बनेंगे उसके माद में लाश्ट में क्या आएगा विचलन जो है इनका गुणा यहाँ पर हमने विचलन का बारे-बारी गुणा किया था लेकिन यहाँ पर हमें क्या करना है continue गुना करना यानि कि 1 को 2 से गुना किया 2, 2 को 3 से गुना किया 6 तो यहाँ पर हम लिखेंगे 6 इस तरह से हमें संख्या लिखनी है अब देखें 1 का square 1 ही होता है तो 1 लिख देंगे, गुना का चिन लगाएंगे 101 और 3 और 2 ये 5 तो टोटल 106 हो गए यहाँ पर लिखेंगे 106 उसके बाद में ये 2 और 6, 8 और 3, 11, 11 को 1 से गुना किया तो कितने आएंगे, 11 ही आएंगे और लांश्ट में लिख देंगे 6 यहाँ पर देखें, इनको गुना किया तो 106 ही आएगा उसके बाद में लिखेंगे 11, उसके बाद में लिखेंगे 6 अब यहाँ पर एक चीज आपको देखनी है याद रखना है कि आधार में जो संख्या हमने ली है उसके पास में कितने 0 है, तो यहाँ पर 2 0 है यानि कि हमें यहाँ से 2-2 संख्या ही रखनी है यहाँ पर तो संख्या 1 है तो क्या करेंगे इसके पहले एक 0 लगा देंगे बाद में यह लगाना पहले लगाना है तो यहाँ पर अब टोटल हो गई 2 संख्या यहाँ पर 2 0 है तो हम क्या कहेंगे 2 2 संख्या हो गई तो यहाँ से 2 2 संख्या लिख देंगे चलिए उसके बाद में इसका next question अब देखें next question इसका अठ्याण में निन्याण में और निन्याण में तो हम क्या लिखेंगे पहले करमवाई संख्या अठ्याण में लिखेंगे उसके नीचे निन्याण में फिर उसके नीचे लिखेंगे निन्याण में तो यहाँ पर हम लिख देंखें इसमे तीनों ही दूं संख्या है वह क्या है सो के पास के संख्या है यानि कि आधार हम सो ले सकते हैं क्योंकि 88 обычно 99 निनाण में यह एकडम सो के एकडम नजदीक की संख्या है तो हम इसमें अधार लेंगे वह लेंगे सो और इसमें उपादार अंक है वो हम लेंगे अगर एक लेंगे अगर दो ले लेते हैं तो 200 ज़्यादा दूर चली जाती है इनसे एक ही लेंगे क्योंकि 100 को एक से गुणा किया तो कितना है या 100 अब हमें देखिए वेसे यह जो क्यूसन में आपको बता रहा हूँ सभी तो नहीं है लेकिन क्यूसन नंबर एक और क्यूसन नंबर दो जहां पर उपादार एक लिया जाता है इसका मतलब है वो बिना उपादार के क्यूसन है सिर피 उस में हमें आधार युमानना है लेकिन मैं निने बताया कि इस वीडियो में आपको दोनों तरीके बता दूँँआ इसमें बता दूँआ को ऊपा दर किस तरह से लिया जाता है तो यहां पर आगए हमारे पास में 100 सो से ये कितना कम है तो हम लिखेंगे माइनस दो कम है ये कितना कम है माइनस एक कम है ये कितना कम है माइनस एक कम है उसके बाद में इसके नीचे एक लाइन खिंचेंगे फिर हम कोई भी एक संख्या लेंगे तीनों में से कोई भी एक संख्या लेंगे चलिए उपर वाले अठ्यान में लिखते हैं तो उसके सामने वाली संख्या माइनस में है उसको तो ना जोड़ना ना हमें माइनस करना तो क्या करेंगे फिर दो संख्या ये रगई तो यह माइनस एक यह माइनस एक लेकिन मैंने आपको साथ में इसके बता दिया है कि उपदर अंक है वो किस तरह से लिया जाता है उसके मान में देखिए सलेस का चिन लगाएंगे फिर क्या करेंगे इन संख्याओं को बारी बारी गुणा करेंगे दो को पहले देखिए दो को एक से गुना किया कितना आया दो आया तो हम यहाँ पर लिखेंगे दो लेकिन यह भी माइनस और यह भी माइनस तो यह क्या हो गया प्लस का दो हो गया चलिए उसके माद में एक को एक से गुणा करेंगे लेकिन दोनों चिन माइनस के हैं तो दोनों चिन भी गुणा होती क्या मनेगा प्लस मन जाएगा और एक को एक से गुणा किया तो एक आ गया फिर इस 2 को इस 1 की साथ में गुणा करेंगे तो दोनों ही माइनस के हैं दोनों ही माइनस के हैं तो चिन हो जाएगा प्लस का और 2 को एक से गुणा किया तो यह जाएगे 2 उसके बाद में यहाँ पर उपदार अंक है वो लिखना है यहाँ पर square लगाना है उपदारंग का यहाँ पर सिर्फ उपदारंग लिखना है और last के column में सिर्फ हमें इनका continue गुणा करना है देखे अगर minus का चिन तीन बार गुणा होता है तो minus ही उत्तर आएगा द्यान रखना है minus का चिन जब भी सम संख्या में अगर गुणा होता है जैसे 2 बार, 4 बार, 6 बार, 8 बार तो हमेंसा उत्तर आता है, वो प्लस में आता है, अगर हम कोई भी संख्या होती है, उसमें अगर माइनस के चिन एक बार, या तीन बार, या पांच बार, या साथ बार अगर गुणा होके आते हैं, तो उत्तर माइनस में यह आएगा, यहाँ पर माइनस के चिन तीन है, क्योंक square a की होता है लिखे अना लिखे कोई फरक नहीं पड़ता 98 में से 1 को minus किया 98 में फिर इस 1 को minus किया तो रह जाएंगे 96 उसके मान में देखे 2 और 2 चार हो रहे कियोगे 5 5 को 1 से गुना करेंगे तो आएगा यहाँ पर 5 और last वाल रहेगा minus में 2 यह रह जाएगा अब यहाँ पर देखे हमें रखनी है 2-2 संख्या लेकिन यहाँ पर जब minus आ जाए तो हमें एक चीज का द्यान रखना है कि minus में आए तो इसको plus बनाना है plus कैसे बनाएंगे 96 में का 96 में लिखेंगे और यहाँ पर जो संख्या होती है उसमें से 1 को कम करना है 1 कम करना है तो यहाँ पर रह जाएगा 4 यह रह जाएगा उसके बाद में यहाँ पर जो संख्या है उसको अधार कितना माना है उसमें से minus करना है तो यहाँ पर अधार हमने 96 लिया है तो इस 2 को गया च्यान में और यहां पर च्यार और यहां पर सो माइनस दो करेंगे तो अठ्यान में अब हमें दो दो संख्या रखनी है अधार में दो जीरो है इसलिए दो संख्या यहां पर तो दो है लेकिन यहां पर दो संख्या नहीं है तो इसके पहले एक जीरो लगाएंगे अब से तरह से यह आज जाएगा इसका आंस्वर तो यह हो गया इसका क्यूसर नंबर दो चलिए इसके बाद में शुरू करते हैं क्यूसर नंबर थरी अब देखिए इसका क्यूसर नंबर थरी जिसमें हमें 31, 28 और 27 को गुणा करना है निखिलम सुत्र द्वारा तो 31, 28 और 27 तीन संख्या है इन तीनों को हम लिखेंगे जैसे के हमने पीछे के क्यूसर में किया था तो यहाँ पर हम पहले लिखेंगे संख्या संख्या में हमारे पास में है 31 उसके बाद में लिखेंगे 28 उसके बाद में लिखेंगे 27 तीन संख्या हमने लिख ली अब अधार हम मानेंगे देखे मैंने बताया कि अधार 0, 10, 100 इस तरह से ले सकते हैं यहाँ पर अधार अगर हम 0 लें तो काफी छोटा है अधार अगर 10 लें तो इससे दूर रह जाता है अधार अगर सो लें तो बहुत दूर हो जाता है तो इसलिए हम अधार को क्या लेंगे? 10 ही लेंगे अधार हमने 10 लिया अब यहाँ पर हम मानेंगे उपदार अंक क्योंकि यह सबी संख्याएं कौन सी संख्या के पास में है? 30 संख्या 30 number के पास में है तो यहां से अगर हमारे पास में 30 आए तो उनके ये पास में हो जाते है क्योंकि 30 के पास में 31 है उसके ही पास में 27 है तो हमें यहांपर Total संख्या को 30 बनाना होगा अधार हमने 10 लिया तो 10 को हम 3 से गुना करते हैं तो क्या आजाएगा, 30 आजाएगा, हमें तो यह देखना है, कि जो हमारी संख्या है, वो कौन सी संख्या ये पास में, तो वो हमें लिखता आनीए, उपदारंग 3 हो गया, अधार 10 हो गया और यहाँ पर आगया हमारे पास में 30, अब हमें देखना है कि इस 30 से ये कितनी ज़्यादा है, ये प्लस एक ज़्यादा है, ये कितनी कम है, माइनस दो कम है, ये कितनी कम है, माइनस तीन कम है, इस तरह से हम लिखेंगे, उसके बाद में कोई भी एक संख्या लेंगे, 31 ले लेते हैं यहां से, तो यहां पर ले तो यहाँ पर लिखेंगे हम तीन का स्कॉइर इसके बाद में मसलेस का चिन लगाएंगे फिर यहाँ पर लिखना उपह तर अंक और फिर ब्रेकिट लगाएंगे फिर यहाँतर बारी बारी संख्या को lawsuit करेंगे एक को दो से गुना किया तो दो आया, लेकिन प्लस को माइनस से गुना किया तो माइनस दो आया, उसके बाद में दो को तीन से गुना करेंगे च्छा आएगा, माइनस को माइनस से गुना किया तो प्लस में च्छा आएगा, फिर तीन को एक से गुना किया तो तीन आया, लेकि लेकिं यह चिन देखना है, plus को minus से गुना किया minus, फिर minus को minus से गुना किया तो यह plus हो जाएगा, तो plus लिखने क्या छरूरत जायी है, अब देखिए, यहाँ पर हम 3 का square करेंगे, तो यह आजाएगा no, उसके बाद में गुना में लिखना है, 31 में से 2 को माइनस करेंगे तो 29, 29 में से 3 को माइनस करेंगे तो यहाँ जाएंगे 26 फिर यहाँ पर 3 है तो यहाँ पर लिखना है 3 इसके गुणा में लिखेंगे देखे 3 और 2 यह 5 हो गए 6 में से 5 को माइनस करेंगे तो 1 रह जाएगा यहां पर आता है 6 तो अब हमें 26 को 9 से गुणा करना है तो यह आएगा 234 और यहां पर 3 को 1 से गुणा किया तो 3 आ गया और यहां पर 6 लिखेंगे अधार में 1 0 है तो 1-1 संख्या रखेंगे यहां पर 1 संख्या 6 है 6 लिख देंगे यहाँ पर भी एक संख्या 3 है तीन लिख देंगे और लास्ट वाली शेम टूशेम लिख देंगे 234 तो यह इसका आंस्वर आ जाएगा अब देखें इसके बाद में क्यूसर नमबर 4 क्यूसर नमबर 4 में हमें गूना करना है निखेलम सुतर से 21, 22 और 23 को तो हम पहले संख्या लिखेंगे संख्या हमारी है 21, उसके बाद में 22, उसके बाद में 23 फिर यहाँ पर विचलन लिखेंगे विचलन से पहले हम अधार मनेंगे तो इसका अधार लेते हम देखे 21, 22 और 23 इसमें अधार हम 10 लेंगे और दूसरा लेंगे उपादार उपादार अंक लेंगे वो दो लेंगे क्योंकि 10 को 2 से गुणा करेंगे तो कितने हो जाएंगे 20 20 है वो 21, 22 और 23 नमबर के पास की संख्या है यानि कि जो नजदीक संख्या होती है वो संख्या रखते हम तो यहाँ पर 20 से अब यह 21 है वो प्लस 1 ज्यादा है यह प्लस 2 ज्यादा है और यह प्लस 3 ज्यादा है यह हो गया विचलन उसके बाद कोई भी एक संख्या लेंगे 21, 22, 23 इनमें से कोई भी एक संख्या ले सकते हैं तो हम चलिए 21 ले लेते हैं हमने लिए 21 अब 21 में 21 के सामने जो एक है उसको नहीं जोड़ना बाट की 2 रह गए 2 और 3 उनको जोड़ देंगे 2 प्लस 3 और इसके पास में लिखेंगे उपादार अंक का स्क्वाइर उपादार अंक यहाँ पर 2 है तो हम लिखेंगे 2 का स्क्वाइर एक को दो से गुना किया दो आया फिर प्लस का चिन दो को तीन से गुना किया छा आया फिर प्लस का चिन तीन को एक से गुना किया तीन आया फिर स्लेस का चिन लगाएंगे फिर केंटिनू गुना करेंगे एक को दो से गुना किया 2 को 3 से गुणा किया तो यह आ गया 6 2 का square लिखिएंगे यह होता है 4 गुणा में लिखना है 21 और यह 5 हो जाएंगे तो यह हो जाएंगे 26 फिर यहाँ पर 6 और 3 9 और 2 11 11 को 2 से गुणा करेंगे तो यह आ जाएंगे 22 फिर यहाँ पर जो 6 है उसको लिखेंगे 26 को 4 से गुणा करेंगे तो 6 चौक यह 24 हो जाएंगे और 4 दूनी 8 और 2 10 104 हो जाएंगे फिर यहाँ पर लिखना है 22 फिर लिखेंगे 6 तो देखिए अधार में 1 0 है तो 1-1 संख्या को रखेंगे यहाँ से 1 संख्या 6 लेंगे यहाँ के 1 संख्या 2 लेंगे और जो 2 रह गया उसको आके वाले 104 में प्लस कर दें तो 104 और 2 106 हो जाएंगे तो यह इसका आन्श्वरा जाएगा तो यह हो गए इसका क्यूसर नंबर 4 चलिए इसके बाई में शुरू करते हैं क्यूसर नंबर 5 क्यूसर नंबर 5 देखें जहां पर हमें गुणा करना है 51, 52 और 53 को तो चलिए सबसे पहले हम संख्या लिखेंगे तो हमारी संख्या हो गई 51 52 और 53 यह हमारी संख्या है उसके बाद में हमें लिखना है विचलन विचलन से पहले हम अधार मानेंगे देखे 51, 52 और 53 इसमें अधार हम क्या लेंगे? अधार इसमें लेंगे हम 10 लेंगे 100 भी ले सकते हैं लेकिन 100 से फिर ये संख्या क्या है कि हम 1 से गुणा करेंगे तो 100 ज्यादा चली जाएगे इसलिए हम अधार क्या इसका 10 लेंगे और उपादार अंक लेंगे वो 5 लेंगे क्योंकि 10 को अगर 5 से गुणा किया जाए तो बन जाते हैं 50 50 से ये प्लस 1 ज्यादा है ये प्लस में 2 ज्यादा है और ये प्लस में 3 ज्यादा है संख्या, उनके नजदीक चला जाए, तो 50 आ गया, 50 इनके नजदीक की संख्या है, इसलिए यहाँ पर 50 से ये 1 ज्यादा हो गया, ये 2 ज्यादा है, और ये 3 ज्यादा है, तो ज्यादा होते हैं, तो प्लस का चिन लगाते हैं, चलिए उसके बाद में कोई भी एक संख्या लें यहाँ पर उपादा रंग का स्क्वाइर लिखना है, उपादा रंग 5 है, तो यहाँ पर लिखेंगे 5 का स्क्वाइर, फिर सलेस का चिन लगाएंगे, फिर हम यहाँ पर उपादा रंग 5 लिखेंगे और इनका गुणा करेंगे, 1 को 2 से गुणा किया 2, पलस का चिन गया 3, फिर continue गुणा करें, एक को 2 से गुणा किया, 2, 2 को 3 से गुणा किया, 6, यहाँ पर 5 का square होता है, 25, गुणा में लिखना है, 52, यह उगए 53, और 3, यह उगए 56, यहाँ पर देखें, 6, 3, 9, 2, 11, 11 को 5 से गुणा किया, तो यह आजाएंगे 55, और last question के लिख देंगे 6, त यहाँ पर है 55, और यहाँ पर लिखेंगे 6, अब इसका हम एक एक देखे, आधार में एक 0 होगा, तो एक एक संख्या लिखेंगे, यहाँ पर एक संख्या 6 है, यहाँ के एक संख्या 5 लिखेंगे, और यह 5 है, वो आगे वाली में प्लस कर देंगे, तो 0 में 5 को प्लस तो यह हो गया, इसका Q5, चलिए इसके बाद में शुरू करेंगे Q6, Q6 में हमें 32 को 34 से गुणा करना है, यहाँ पर हम लिखेंगे संख्या, संख्या हमारी हो गई 32, दूसरी संख्या हो गई 34, उसके बाद में लिखना है विचलन, तो विचलन में उससे पहले हम अधार मनेंगे, तो अधार हम लेंगे इसमें और दूसरा अंक मानेंगे उपदार अधार इसमें लेंगे हम 10 लेंगे और उपदार अंक यहां पर 32 और 34 है तो 30 के पास में की संख्या है तो 30 बनाने के लिए क्या करेंगे इसको 3 उपदार अंक लेंगे 10 को 3 से गुणा किया तो आ गया 30 30 से ये 2 जादा है तो इसको प्लस 2 लिखेंगे ये 4 जादा है तो इसको प्लस 4 लिखेंगे उसके बाद यहाँ पर कोई भी एक संख्या लेंगे 32 ले लेते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे हम 32 उसमें 32 में सामने वाली को प्लस नहीं करना नेचे वाली संख्या प्लस में 4 है उसको हम प्लस कर देंगे और यहाँ पर हमें लिखना है उपदार अंक है अब देखें यहाँ पर स्क्वाइर नहीं लगाना क्योंकि हमारे पास में यहाँ पर संख्या 2 ही है तो तीन संख्या होती है तब हम एक में स्क्वायर लगाते हैं और दूसरे में सिर्फ उपादर अंक लिखते हैं और तीसरे उनले संख्या होती है तो यहाँ पर हमें दो संख्या है तो दो कोलम बनेंगे तो पहले कोलम में हमें सिर्फ उपादर अंक लिखना है और दूसरे में इन दोनों का डायरेक्ट गुणा करना है दो को चार से गुणा किया तो आठ आ गए यह चीज आपको ध्यान रखनी है कि दो संख्याओं में और तीन संख्याओं में क्या फरक है तो यहाँ पर हम 32 में 4 को प्लस करेंगे तो यह हो जाएंगे 36 और यह 3 है तो 3 गुणा 36 हो जाएंगे उसके बाद में लिखेंगे 8 36 को 3 से गुणा किया तो यह हमारे पास में आ जाएंगे 108 और फिर यहाँ पर आ जाएगा 8 अब देखें आधार में 1 0 है तो लास्ट के एक हिसंख्याओं है 8 और आगे वाली को 108 को same to same लिख देंगे तो यह इसका आणस्वरा जाएगा उसके बाद में क्यूसर नंबर 7 क्यूसर नंबर 7 में देखें हमें 54 को 57 से गुणा करना है तो हम क्यूसर नंबर 7 में पहले संख्या लिखेंगे उसके बाद में विचलन लिखेंगे संख्या हमारी है 54 और 57 तो यहाँ पर लिखेंगे हम 54 उसके नीचे लिखेंगे 57 और विचलन से पहले हम अधार लेंगे तो अधार हमारा क्या लेंगे अधार चलिए इसमें 10 ले लेते हैं तो उपादार अंक वो अंक लेंगे जिसको 10 से गुना किया तो 50 हो जाए, यानि 5 लेंगे तो यहां पर गुना करते ही कितने आजाएंगे, 10 को 5 से गुना किया तो 50 50 से यह प्लस 4 ज़ादा है, और यह प्लस में 7 ज़ादा है अब इनको हम कोई भी एक संख्या लेंगे, 54 या 57 में से चलिए 54 ले लेते हैं तो यहाँ पर 54 इसके सामने वाली को प्लस नहीं करना नीचे वाली संख्या 7 है उसको प्लस करेंगे इसमें और यहाँ पर सिर्फ 2 संख्या है 2 संख्या होगा हमें गुणा करना है निकिलम से तो हम उपादर अंक यहाँ पर लिखेंगे square नहीं लगाना है आपको और यहाँ पर slice लगाएंगे और 4 को 7 से गुना करेंगे तो 7 चौक 28 हो जाएंगे अब देखे 54 में 7 को plus कर देंगे तो यह मारे पास में हो जाएंगे 5 गुना 61 हो जाएंगे और slice का चिल लगाएंगे यहाँ पर हो जाएगा 28 61 को 5 से गुना करेंगे तो 1 को 5 से गुना किया 5 हो गया 6 को 5 से गुना करेंगे तो यहाँ जाएंगे 305 और यहाँ जाएंगे 28 यहाँ पर A की 0 है अधार में तो हम यहाँ पर भी A की संख्या रखेंगे इसका 8 रखेंगे यह 8 हो गया और 305 में 2 को प्लस कर देंगे तो यह आजाएंगे 307 तो यह आजाएगा इसका अंसर आजाएगा 3088 तो यह इसका अंसर हो जाएगा चलिए उसके बाद में सुरू करेंगे Q7 no.8 जिसमें हमें 78 को 76 से गुणा करना है तो Q7 no.8 में पहले हमें लिखनी है संख्या उसके बाद में हम लिखेंगे वीचलन तो संख्या हमारी है 88 और 76 तो यहाँ पर पहले लिखेंगे 88 उसके नीचे लिखेंगे 6 और वीचलन से पहले हम आदार लेंगे आदार हम यहाँ पर लेंगे 10 लेंगे और उपादर जो अंक है वो 7 लेंगे क्योंकि 10 को 7 से गुना किया तो 70 बन जाएगा तो 70 से ये 8 ज्यादा है तो इसको प्लस 8 लिखेंगे ये यहाँ पर 6 ज्यादा है तो इसको प्लस 6 लिखेंगे अब देखें अगर यहाँ पर उपा दरांग 8 ले तो ये क्या हो जाएगे 80-80C ये 2 कम है और 80C ये 4 कम है ये भी लिख सकते हैं लेकिन वो माइनस में हो जाएगी तो आगे थोड़ा सवाल है वो कठिन हो जाएगा इसलिए हम क्या है 70 ही रखेंगे ताकि ये प्लस में आए दोनों संख्या तो प्लस में आते हैं तो आपको माइनस करने की जूरुत नहीं रहती तो अब देखे इसमें यहाँ पर हमें कोई भी एक संख्या लेंगे 88 ले लिया तो हम यहाँ पर लेंगे 88 88 में सामने वाली को प्लस नहीं करना नीचे वाली को प्लस करेंगे तो ये प्लस में 6 कर देंगे और इसके 5 में लिखेंगे उपधर अंखым वह 7 लिखेंगे सिलेस का चिन लगाएंगे 8 को 6 से गुणा करेंगे तो 8 चरक 48 होते हैं वह लिखेंगे 48 यहो गया 7 इसके गुणा में लिखना है 48 प्लस 6 तो इनको हम प्लस कर लेंगे तो यह हो जाएंगे, हमारे पास में 84, और यह हो जाएंगे 48, अब इनको हम गुना करेंगे, 84 को 7 से गुना करेंगे, तो 7, 4 की हो जाएंगे 28, तो 28 का हम 8 लेखेंगे, और यह हो जाएंगे 56, 56 और 2 इसमें प्लस करेंगे, तो यह हो जाएंगे 58, और सलेस का चिन लगाएंगे वे लिखेंगे 48 अब देखें आधार में एक zero है तो यहां से एक संख्या आठ लिखेंगे उसके बाद में चार को आगे वाली में प्लस करतें तो इसमें 4 को प्लस करना है तो देखें 8 है चार 12 और यह एक जो रहेगा इसमें प्लस करतेंगे तो नो तो पान्सो बान में यहां पर लिखेंगे पान्सो बान में तो यह इसका अंस्वरा जाएगा हमारे पास में उसके बाद में क्यूसर नंबर 9 क्यूसर नंबर 9 में हमें एक तरफ संख्या लिखनी है और दूसरे तरफ विचलन लिखना है चलिए क्यूसन नंबर 9 देखते हैं यहाँ पर क्यूसन नंबर 9 में हमें 63 को 58 से गुणा करना है तो हम संख्या मारी लिखेंगे 63 और दूसरी है 58 उसके बाद में हम एक लेंगे आधार आधार में हम ले सकते हैं 10 तो उपदार जो अंख है वो हमें लेना है यहाँ पर देखे 63 और 58 तो हम इसमें ले सकते हैं 60 ले सकते हैं वैसे हम इसमें 50 भी ले सकते हैं लेंगे 50 काफी छोटी हो जाएगी तो हम इसमें 60 लेंगे तो यहाँ पर हम 6 से गुणा करेंगे तब यह कितना होगा 60 होगा तो 60 से ये plus 3 जदा है और ये 60 से minus 2 कम है तो कम होगा तो उसको minus के साथ लिखेंगे ज्यादा होगा तो उसको plus के साथ में लिखेंगे उसके बाद में यहाँ से देखे कोई भी एक संख्या लेंगे अगर 63 लिया हमने 3 को 2 से गुना किया 6 आया लेकिन plus को minus से गुना किया तो minus 6 आया अब यहाँ पर 63 में से 2 को minus कर देंगे तो यह 6 into 63 minus 2 यह जाएगा 61 और आगे हैं minus में 6 61 को हम 6 से गुना करेंगे तो 6 को 1 से गुना किया 6 को 1 से गुना किया तो 6 आया और 6 को 6 से गुना किया तो 36 आया और यहाँ पर स्लेस काचिन लगा की लिखेंगे माइनस में 6 अब देखिए यहाँ पर जब संख्या माइनस में आ जाई तो उसको हम क्या करेंगे अधार जो भी हमारा उसमें से माइनस अधार 10 है तो इसको 10 में से minus करेंगे लेकिन पीछ़वाली जो संख्या होगी उसमें से एक कम करेंगे 366 में से एक कम करेंगे तो यह घाएगगा 365 इसको अधार कितना है 10 उसमें से minus करना है 10-6 लिकएंगे यह घाएगा 365 10-6 यह होजाएगा 4 अब आधार में एक 0 है तो एक एक संख्या यहां से एक संख्या 4 है और बाकी लाश्ट की संख्या उसको same to same लिखेंगे 365 तो यह आजाएगा इसका 3654 यानि 3654 इसका आनिस्वर आजाएगा तो यह था इसका Qs No. 9 चलिए इसके बाद में हम सुरू करेंगे Qs No. 10 Qs No. 10 देखें यहाँ पर Qs No. 10 में हमें 12, 13 और 17 को गुणा करना है तो हमारी संख्या हो गई यहाँ पर संख्या यह निजर लिखेंगे 12, उसके बाद में 13, उसके बाद में 17 यह तीन संख्या हो गई विचलन लिखने से पहले आधार लेंगे तो आधार इसमें 10 लिख सकते हैं उपदारंग ज्यादा हमें जुरूरत नहीं उपदारंग एक लिख सकते हैं क्योंकि 10 को एक से गुना किये तो 10 देखें 12, 13 और 17 दस के नजदीक के संख्या है वैसे हम 20 भी ले सकते हैं अगर यहाँ पर 2 लिखें तो 20 आजाएगा 20 से यह 8 कम हो जाएगा यह 7 कम हो जाएगा यह 3 कम हो जाएगा इस तरह से भी लिख सकते हैं तो अब देखें यहाँ पर हमने 10 ले लिया 10 से यह प्लस 2 जादा है यह प्लस में 3 जादा है और यह प्लस में 7 जादा है अब इसमें से कोई भी एक संख्या लेंगे चलिए 12 ले ले लेते हैं तो 12 में सामने वाली को प्लस नहीं करना 3 और 7 को प्लस करना है तो प्लस 3 और प्लस 7 लिखेंगे अब देखे हमारी संख्या कितनी एक दो और तीन संख्या है तो हमें यहाँ पर उपादर अंग जो भी है उसका स्क्वाइर लिखना होगा तो हम लिखेंगे एक का स्क्वाइर सेलेस काचिन लगाएंगे फिर उपादर अंग एक लिखेंगे क्योंकि तीन संख्या होती है तीन कोलम बनते हैं तो यहां पर उपादर अंक लिख दिया उसके बाद में ब्रेकिट लिखेंगे और फिर इन संख्याओ को continue गुणा नहीं करेंगे एक-एक संख्याओ करेंगे दो को तीन से गुणा किया तो 6 आ गया चलिए यहां पर एक का स्वाइर का कोई मतलब नहीं है तो बारा में तीन को पलस करेंगे पंदरा पंदरा और साथ यह हो जाएंगे बाइस उसके मान में यहां पर भी एक का कोई मतलब नहीं है क्योंकि गुणा करेंगे तो वही संख्याओ आएगी इसलिए हम इनको प्लस करेंगे तो यह देखें यहाँ पर 21, 14 और 6 इनको प्लस करेंगे तो यहाँ पर 21 में 14 हम प्लस करेंगे तो यह हमारे पास में आ जाएंगे 25 और 10, 35 35 में 6 को प्लस करेंगे तो यह जाएंगे 41 और लाश्ट वाली संख है 42 अब देखें आधार में एक 0 है तो एक संख है यहां से 2 रखेंगे आगे वाले 4 को 1 में प्लस कर देंगे तो यह जाएगा 5 फिर इस 4 को 2 में प्लस कर देंगे तो यह जाएगा 6 और लाश्ट वाला 2 है उसको यहां पर लिख देंगे तो 2652 यह इसका अनस्वरा दाएगा तो यह था क्यूसन नंबर 10 चलिए इसके बाद शुरू करेंगे क्यूसन नंबर 11 अब क्यूसन नंबर 11 हम देखें 11 नंबर क्यूसन के अंदर हमें दिया गया है 9, 8 और 15 को गुणा करना तो चलिए हमारी संख्या है 9, 8 और 15 तो आधार हम क्या लेंगे इसमें आधार हम 10 ले सकते हैं क्योंकि 10 के नजदीक ही है 9, 8, 15 उपादार अंग 1 ले सकते हैं तो इसमें गुणा करेंगे तो 10 यह आएगा 10 को 10 से 9 माइनस 1 कम है यहाँ पर यह संख्या है वो माइनस में 2 लिखेंगे क्योंकि 10 से 2 कम है 8 और यह कितना जदा है 10 से 5 जदा है तो प्लस 5 लिखेंगे उसके बाद कोई भी एक संख्या लेंगे चलिए यहां से 9 लिखते हैं तो हमने लिया 9, 9 के सामने वाले को नहीं जोड़ना इस संख्या को जोड़ेंगे लिखेंगे यह माइनस में तो माइनस 2 लिखेंगे आगे वाली प्लस 5 तो प्लस 5 लिखेंगे और उसके पास में हम उपादार अंक का स्क्वाइर लगाएंगे फिर स्लेस का चिन लगाएंगे फिर उसके बाद में 1 को 2 से गुना किया तो यहाँ पर ब्रेकिट में एक को दो से गुना किया दो आया माइनस को माइनस से गुना किया तो प्लस का दो हो गया फिर उसके बाद में माइनस को प्लस से गुना करेंगे तो माइनस आएगा और दो को पांच से गुना किया तो दस आया उसके बाद में plus 5 को minus 1 से गुना करेंगे तो minus में 5 आएगा उसके बाद में last column में हमें इन संख्याओं का गुना करना है तो देखे 1 को 2 से गुना किया 2 2 को 5 से गुना किया तो 10 अब इसका चिन देखना है minus को minus से गुना किया तो यह हो जाएगे हमारे पास में 12, यहाँ पर लिखना है 12, यहाँ पर एक का कोई मतलब नहीं है, गुणा करेंगे तो वो ही संख्या आएगी, तो यहाँ पर देखें, माइनस 10 और माइनस 5, माइनस में 15, माइनस में 15 में से प्लस का 2 बाहर निकाल देंगे, तो यह माइनस में होती नहीं है, क्योंकि 10 माइनस 13 करेंगे, तो यह उत्र माइनस 3 आएगा, तो इसलिए क्या करेंगे, इसको 20 में से माइनस करेंगे, इससे बड़ी संख्या या तो 10 ले, या फिर 20 ले, इस तरह से ले नहीं या 30 ले सकते हैं, तो यहाँ पर अगर हम 20 लेंगे, त तो 20 में यहां से 10 में से माइनस करते हैं तो आगे वाली संख्या में से 1 को कम करना होता है, अगर 20 लेते हैं तो इसमें से 2 को कम करना होता है, अगर 30 लेते हैं तो हमारे पास में इसमें से 3 को कम करना होता है, तो देखे, यहां से इसको 20 में से माइनस करेंगे, तो यहां पर से 2 कम करेंगे यहां 12 में से 2 कम किये, तो यहां पर दाएगा 10 और इसको 20 में से माइनस करेंगे, तो 20 माइनस 13 लिखेंगे आगे वाली प्लस के संख्या है, same to same लिख देंगे यहां से 10 है उसको 10 लिखेंगे 20 माइनस 13 करेंगे तो यहां जाएगा 7 और आगे वाला 10 लिख देंगे उसके बाद यहां पर एक एक संख्या को रखेंगे तो एक संख्या यहां से 0 रखेंगे यहां पर 1 है वो 7 में प्लस कर देंगे तो 8 हो जाएगा आगे वाली 10 को लिख देंगे तो इसका अंस्वर हो जाएगा 1080 यह इसका अंस्वर हो जाएगा चलिए इसके बाँ में सरल करते हैं Q7 नमबर 12 अब देखे इसका Q7 नमबर 12 है जिसमें हमें गुणा करना 22, 23 और 24 को तो हम गुणा करेंगे 22, 23 और 24 को तो हमारी संख्या लिखेंगे 22, 23 और 24 तो यह हमने संख्या लिख दी अब विचलन लिखने से पहले अधार लिखेंगे तो इसमें देखे, हम अदार लेंगे 10, उपदार अंक लेंगे 2, क्योंकि 10 को 2 से गुणा किया तो 20, और 20 है, वो इनके नजदीक है, तो 20 से ये पलस 2 जादा है, ये पलस में 3 जादा है, और ये पलस में 4 जादा है, इस तरह से लिखेंगे, अब इसमें से कोई भी एक संख्य को लेंगे 22, 23, 24 में से, चलिए हम 22 को ले लेते हैं, तो यहाँ पर हमने लिखा 22, 22 के सामने जो संख्या उसको प्लस नहीं करना, बाकी 2 संख्या रह जाती है, 3 और 4 इनको प्लस करेंगे, तो प्लस 3 और प्लस 4 लिखेंगे, और उसके बाद में यहाँ पर 3 संख्या आगे, फिर प्लस का चिन 4 को 2 से गुणा किया तो 4 दूनी 8 यानि बारी बारी एक एक संख्या को गुणा करेंगे इसको इस से गुणा करेंगे फिर इस संख्या को इस संख्या से गुणा करेंगे फिर 4 बस गया और 2 रह गया इन दोनों को गुणा करेंगे इस तरह से लिखेंगे फिर यहाँ पर लाश्ट तीनों जो संख्य हैं इनको continue गुणा करेंगे 2 को 3 से गुणा किया 6 और 6 को 4 से गुणा किया तो 6 चोग 24 होते हैं यहाँ पर लिख देंगे 24 उसके बाद 2 का स्क्वाइर होता है 4 इसके गुणा में लिखना है 22 और 4 यहोगे 26 26 और 3 यहोगे 29 उसके बाद में यहाँ पर संख्या है 12,8,20 और 6,26,26 को 2 से गुणा करेंगे तो 26 दूनी 52 और लाश्ट वाले लिखेंगे 24 29 को हम 4 से गुणा करेंगे तो 9 को 4 से गुणा किया 9.36 होते हैं हासिल 3 रह जाएगी 4 दूनी 8 और 3 11 हो जाएगे तो यह 116 आजाएगे यह हो गए 52 और लाश्ट वाला हो गए 24 आधार में 1 0 है तो एक एक संख्या रखेंगे यहां से 4 को रखेंगे तो यह आगए 4 2 को आगे वाले 2 में प्लस कर देंगे 4 आजाएगा 5 को 6 में प्लस करेंगे तो 11 का 1 लिखेंगे जो वासिल रहेगी वो इसमें प्लस करेंगे तो एक और एक की हो जाएंगे दो और आगे वाला एक से हम टूशेंगे 12144 यह इसका अनस्वरा जाएगा तो यह था इसका क्यूसर नंबर 12 चलिए इसके बाद में हम सुरू करेंगे क्यूसर नंबर 13 अब देखिए इसका क्यूसर नंबर 13 है क्यूसर नंबर 13 निनानमे अठानमे और सित्यानमे इनको हमें गुणा करना है तो चलिए निनानमे अठानमे और सित्यानमे लिखते हैं संख्या हमारी है यहाँ पर लिखेंगे निनानमे फिर लिखेंगे 98, फिर लिखेंगे 99 फिर हमारे पास में वीचलन लिखना है तो वीचलन से पहले हम अधार देखें इसमें 100 लेंगे और उपदर अंक एक ले सकते हैं क्योंकि 100 को एक से गुणा किया तो 100 और 100 क्या है इनके नजदीक है तो 100 से ये माइनस में एक कम है ये माइनस में दो कम है ये माइनस में तीन कम है इस तरह से हम इनको लिख लेंगे अब कोई भी 99 में लेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे 99 में उसमें से उसके सामने वाली संख्या उसको प्लस नहीं करना निचे वाली को plus करेंगे लेगे निचे वाली दोनों ही minus में तो हम लिखेंगे minus 2 और minus 3 अब उपादार अंक 1 है तो एक का square लिख देंगे फिर यहां पर slice ऊपादार अंक लिखेंगे फिर bracket में 1 को 2 से गुना किया 2 minus को minus से गुना किया plus तो माइनस 1 माइनस 2 को गुणा करेंगे तो क्या आएगा प्लस 2 आएगा यहाँ पर लिख दिया माइनस 2 माइनस 3 को गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 2 को 3 से गुणा करेंगे तो plus में 6 आएगे फिर minus 3 minus 1 को गुणा करेंगे तो plus में 3 आएगा उसके बादे continue गुणा करना है minus का चिन देखिए 3 संख्याओ को गुणा करना है minus का चिन 3 बार है तो उत्तर भी minus में आएगा 1 को 2 से गुणा किया 2 2 को 3 से गुणा किया है तो यह जाएंगे 6 यह देखे यहाँ पर 1 का square का कोई मतलब नहीं है तो 99 में minus यहाँ पर 99 में विसे 3 और 2 5 को minus कर देंगे तो 99 में विसे 5 minus करेंगे तो यह जाएंगे 4 आण में उसके मान में 6 और 3 9 9 और 2 यह जाएंगे 11 11 को 1 से गुणा करेंगे तो 11 आजाएंगे लास्ट वाली संख्या है minus 6 यहाँ पर देखें minus में संख्या है उसको अधार में से minus करेंगे अगर अधार बड़ा है तो अधार में से minus करेंगे अधार अमारे क्या है 100 100 को इसमें से minus करेंगे लिगने यहां से एक कम करना होगा तो हम लिखेंगे चुराण में और यहां से एक कम करेंगे क्योंकि 100 के यहां पर एक है तो एक कम करेंगे तो यहां पर आजाएगा 10 और इसको 100 में से माइनस करेंगे 100 माइनस 6 लिखेंगे फिर इसमें चोरानमे का चोरानमे लिखेंगे, दस का दस लिखेंगे, और सो माइनस छा करेंगे, तो ये भी क्या जाएगा चोरानमे. अब देखे, आधार के अंदर दो जिरो है, तो दो दो संखिय है यह सभी, तो सेम डू आँ lorsque देखेंगे, चुराण में 10 और यहाँ पर लिख देंगे चुराण में यह इसका अनस्वर आजाएगा तो यह इसका अनस्वर हो जाएगा यह था इसका QS number 13 चलिए इसके बाद में हम सरल करेंगे QS number 14 अब QS number 13 में ने आपको बता दिया है QS number 14 इसको सरल करेंगे तो हमारी संख्य है 48 और 51 अब अधारिस में हम 10 ले सकते हैं उपदा रंग 5 ले सकते हैं 10 को 5 से गुणा किया तो आगया 50 50 से यह कितना ज़्यदा है? सोरी, कम है, माइनस 2 यह ज़्यदा है तो प्लस 1 ज़्यदा है अब यहाँ पर हम लिखेंगे 48 लिखेंगे कोई भी संख्या लिख सकते है 48 एकावन में से 51 भी लिख सकते है 48 भी लिख सकते है तो 48 लिखेंगे तो इसके सामने वाली नहीं लिखना है फिर यह तो प्लस 1 है इसको इम प्लस 1 कर देंगे इसके अंदर और यहाँ पर उपादार अंग लिखना है, सिरफ उस्क्वाइर नहीं लगाना है, सिरफ उपादार अंग 5 है वो लिखना है क्योंकि संख्या यह मारे पास में 2 संख्याओ का गुणा कर रहे हैं इसलिए अगर तीन संख्याओं का गुणा होता तब हम यहाँ पर स्क्वायर लगाते हैं और दूसरे कॉरलम में सिर्फ पूपादर अंक लिखते हैं तो इस तरह से लिखते हैं यहाँ पर सलेश का चिन लगाएंगे 2 को 1 से गुणा किया तो 2 आया लेकिन माइनस को प्लस से गुणा किया तो माइनस 2 आया अब हम 48 और 1 की ओर जाएगे 49 49 को 5 से गुणा करेंगे तो 5 एंटू 49 लिखेंगे और यह हो गया माइनस में 2 9 को 5 से गुणा करेंगे तो 45 का 5 लिखेंगे हसिल 4 रह जाएगी 5 चो 20 माहिस हो जाएगी 20 और यह ओगया माईनस में 2 यहां पर माईनस आ जाए तो उसको अधार अगर बड़ा है तो उससे माईनस करेंगे देखिए हमारा अधार 10 है तो 10 में से इसको माईनस कर सकते हैं लेकिन यहां से एक कम करेंगे, 245 है तो यह हो जाएंगे 244, और यहां पर अधार में से माइनस करेंगे, अधार 10 है उसमें से माइनस 2 करेंगे, तो यहां पर लिखेंगे 244 और यहां पर रह जाएगा मारे पास में 8, अधार में 1 0 है तो यहां पर एक संख्या है और बाकी को स 244 और 12, 244 और 14, यह इसका अन्सोर होगा चली इसके माद में चुरू करते हैं क्यूसर नंबर 15 चल्विए अब सुरू करते हैं क्यूसर नंबर 15 backward नम फंदरमें हमें क्यूसर दिया गया हैो 27 और 29 को हमें गूना करना है तो यहाँ पर हम संख्या लिखेंगे उसके बाद में वीचलन लिखेंगे संख्या हमारी है 27 और 29 यह दो संख्या होगे हमारी 27 और 29 उससे पहले हम अधार लेंगे और दूसरा लेंगे उपादार अधार में हम 10 लेंगे और ये दोनों संख्या है वो 30 के नजदीक है तो इसमें उपद रंग 3 लेंगे यानि 10 को 3 से गुणा किया तो ये आ गया 30 30 से ये माइनस 3 कम है और ये माइनस 1 कम है अब इसमें लिखेंगे कोई भी एक संख्या लेंगे 27 ले लेंगे तो इसके सामने वाली माइनस 3 है वो तो हमें लिखने नहीं है माइनस 1 लिखेंगे अगर पलस है तो जोड़ देंगे माइनस में है तो माइनस कर देंगे और इसके पांस में लिखेंगे उपदार अंक लिखेंगे और सलेस कचिल लगाएंगे 3 को 1 से गुना किया 3 आया minus को minus से गुना किया तो plus हो गया 27 minus 1 करेंगे तो ये हो जाएगा 3 into me आजाएगा 26 और ये 3 का 3 लिख देंगे 6 को 3 से गुना करेंगे 18 हासिल 1 रह जाएगी 3 दूनी 6 है और एक आसिल जोड़ देंगे इसमें, तो साथ हो जाएगा और यह लिखेंगे 3, आधार में 1,0 एतो 1,1 संख्या, यहां से 1 की संख्या है 3, और बागी संख्या 7,8,8 तरगो आइसा का जाएगा, तो यह इसका गुणन फल हो जाएगा, तो यह अंसर हो जाएगा इसका, चलिए इसके बाद में शुरू करते हैं क्यूसर नंबर 16 क्यूसर नंबर 16 में हमें 36 और 34 को गुणा करना है तो हमारी संख्या हो गई 36 और 34 तो संख्या लिखेंगे हम 36 और यहाँ पर लिखेंगे 34 उसके बाद में लिखते हैं विचलन तो विचलन में हम यहाँ पर पहले अधार लेंगे अधार 10 ले लेंगे और उपदारा के 3 लेंगे क्योंकि दोनों ही 30 नंबर के पास में है तो 10 को 3 से गुणा करेंगे तो यह आजाएगा 30 30 से यह प्लस में 6 ज्यादा है और यह प्लस में 4 ज्यादा है उसके बाद में कोई भी एक संख्या लेंगे 36 ले लेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे 36 उसके सामने वाली प्लस नहीं करनी है नीचे वाली प्लस चार लिखेंगे और इसके पास में लिखेंगे उपदार अंख्या 3 वो लिखेंगे square नहीं लगाना है क्योंकि 2 संख्या का गुणा कर रहे हैं उसके बाद में slice लगाएंगे दूसरे column में 6 को 4 से गुणा करेंगे तो 6, 24 हो जाएंगे 36 में 4 को प्लस करेंगे तो ये 3 गुणा में 36 प्लस 4 ही हो जाएंगे 40 और उसके बाद में लिखेंगे 24 40 को 3 से गुणा करेंगे तो ये आजाएंगे 120 और दूसरा लिखेंगे 24 अब देखें अधार में 1 की 0 है तो यहां से 1 संख्या 4 लिखेंगे 2 को 0 में प्लस करेंगे तो 2 आजाएगा और 12 का 12 1224 ये इसका अंस्वर आजाएगा चलिए इसके मन में शुरू करते हैं क्यूसर नंबर 17 अब इसमें देखें क्यूसर नंबर 17 है जिसमें हमें गुणा करना है 18 को 21 से तो हमारी संख्या हो गई 18 दूसरी संख्या हो गई 21 दोनों ही 20 नंबर के 5 में है तो अधार 10 ले सकते हैं उपादारंक 2 लेंगे 10 को 2 से गुणा किया तो कितने आएंगे 20 20 से ये माइनस 2 कम है और ये प्लस 1 ज्यादा है 18 लेंगे तो उसके सामने वाली को प्लस नहीं करना नीचे वाली 1 है उसको प्लस कर देंगे और इसके पास में लिखेंगे उपादारंक 2 है वो लिखेंगे 2 सलेस कचिन लगाएंगे 2 को एक से गुणा किया तो 2 आया माइनस को प्लस से गुणा किया तो माइनस आया 18 और एक ये हो जाएंगे 19 तो ये 2 into 19 हो जाएंगे और यहाँ पर आजाएगा माइनस में 2 19 को 2 से गुणा करेंगे तो ये आजाएंगे 38 और ये हो जाएगा माइनस 2 तो माइनस 2 को हम अधार में से माइनस करें अधार अगर बड़ा है तो इसको माइनस कर देंगे तो इसमें से एक कम करेंगे तो ये हो जाएगा 37 और ये अधार हमारा 10 है तो उसमें से माइनस कर देंगे माइनस दो को चलिए उसके माद में देखिए यहाँ पर आ गया है यह 37 और यहाँ पर रह जाएगा 8 आधार में 1 0 है तो यहाँ पर 1 संख्या 8 है और आगे वाली को same to same तो पूरा को पूरा ऐसा ही लिख देंगे same to same 378 यह इसका अंस्वराद आएगा 378 चलिए इसके माँ में शुरू करते है क्यूसन नंबर 18 अब देखिए क्यूसन नंबर 18 है जिसमें हमें गुणा करना 96 में, सित्यान में और पिच्यान में को तो हम संख्या लिखेंगे यहाँ पर पहली संख्या है 96 में, दूसरी लिखेंगे सित्यान में, और तीसरी लिखेंगे पिच्यान में यह हमारी संख्या है इसमें हम अधार लेंगे तो अधार इसमें 100 ले सकते है और उपादर अंक एक ले सकते हैं क्योंकि 100 को एक से गुना करेंगे तो 100 यह आएंगे यहाँ पर लिखेंगे 6 में, उसके सामने वाली नहीं लिखेंगे, नेचर वाली संख्यां माइनस में है, तो माइनस 3 और दूसरी है माइनस 5 अब 3 संख्याओं कब गुणा कर रहे हैं, तो उपाधर अंक का यहाँ पर square लगाएंगे, Slice का चिन लगाएंगे यहाँ पर उपादर अंग एक लिखेंगे और Bracket में इन संख्याओं को गुणा करना 4 को 3 से गुणा करेंगे तो यह आजाएंगे 12 Minus को Minus से गुणा किये तो Plus 12 आजाएंगे फिर 3 को 5 से तो यहाँ पर आगए 12 उसके बाद में 3 को 5 से गुणा करेंगे तो दोनों संख्या Minus के अगर गुणा होती है तो चिन प्लस का हो जाता है और 3 को 5 से गुणा करेंगे तो यह आजाएंगे 15 उसके बाद में 5 को 4 से गुणा करेंगे तो 20 आएंगे दोनों भी माइनस की है तो प्लस में 20 आ जाएंगे उसके वह में स्लेस का चिन तीनों संख्याओं को continue गुणा करना है तो चिन भी तीन है माइनस के तो उत्तर माइनस में आएगा 4 तीरी 12 हो जाएंगे और 12 को 5 से गुणा करेंगे तो 60 हा जाएंगे अब यहाँ पर एक का स्क्वाइर का कोई मतलब नहीं है तो च्छाण में में से तीन को कम कर देंगे या हम च्छाण में में से पांस को कम करेंगे तो एकाण में रह जाएंगे और एकाण में में से तीन को हम कम करेंगे तो 88 रह जाएंगे उसके माद में यह minus में 60 लिखेंगे अब देखें यहाँपर यह minus में संख्य है तो इसको plus बनाना है 88 सी लिखेंगे और इसको हम आधार हमारा 100 है तो 100 में से minus करना है लेकिन यहाँ से फिर एक कम करें क्योंकि 100 में यह एक है इसका मतलब 47 में से एक को कम करना तो यह आजाएगा 46 जिस संख्या को हम माइनस करें जैसे यहाँ पर 60 माइनस तो उससे पहले जो संख्या उसमें से कम करना पड़ता है तो यहाँ पर से एक कम किया तो 46 हो गया यहाँ इसको 100 में से माइनस करेंगे तो लिखेंगे 100-60 लिख देंगे यहाँ पर यह हो गया 88 यह हो गया यहाँ पर 46 और इसको माइनस करेंगे तो यह रजाएंगे 40 अब देखें आधार में 2 0 है यहाँ पर भी 2-2 संख्या हैं सभी तो इनको same to same ऐसे गैसे लिख देंगे तो यह रजाएगा 88 उसके बाद में लिखेंगे 46 उसके बाद में लिखेंगे 40 तो यह इसका आनस्वरा जाएगा चलिए इसके बाद में शुरू करते हैं क्यूसर नंबर 19 अब देखें क्यूसर नंबर 19 में तीनों ही एक जैसे संख्या हैं 18,18 और 18 तो तीन बाद 18 को हमें गुणा करना है तो हमारी संख्या लिखेंगे हम 18 फिर दुबारा 18 और तीन नंबर की 18 तीन संख्या हैं हमने लिख ली अब हम तीन संख्याओं में विचलन लिखेंगे लेकिन अधार क्या लेंगे अधार हम इसका 10 लेंगे अधार हमने 10 ले लिया क्योंकि 20 अधार ले नहीं सकते हैं अधार या तो हम 0 ले सकते हैं या 10 ले सकते हैं तो हम क्या करेंगे उपधर अंग ले सकते हैं फिर 2 ले लेंगे क्योंकि 10 को 2 से गुना किया तो 20 आ गया 20 से यह माइनस 2 कम है सेम ही होगा माइनस दो और यहां पर भी माइनस दो उसके मान में यहां से 18 एक संख्या लेंगे 18 उसमें से उसके सामने वाली को नहीं लिखना है नीचे वाली माइनस दो और फिर उसके नीचे वाली माइनस दो उसके मान में यहां पर उपादार अंक है उसका square लिखेंगे क्योंकि तीन संख्या का गुना हो रहा है तो 2 का square लिखेंगे slash का चिन लगाएंगे यहाँ पर उपादर अंक 2 लिखेंगे bracket में संख्याओ को बारी बारी गुना करना है minus 2 को minus 2 से गुना करेंगे तो plus में 4 हो जाएंगे फिर minus 2 को minus 2 से गुना करेंगे plus में 4 हो जाएंगे फिर minus 2 को उपर वाले minus 2 से गुना करेंगे तो plus में 4 हो जाएंगे फिर slash का चिन अब continue गुना करना है minus की चिन 3 है तो minus में उत्तर आएगा 2 को 2 से गुना किया 4, 4 को 2 से गुना किया तो 8 2 का square लिखेंगे 4 हो जाएगा गुणा में ये 2 और 2 4 18 में सी 4 को माइनस करेंगे तो यहाँ जाएंगे 14 फिर स्लेस लगाएंगे 4 और 4, 8 और 4, 12 12 को 2 से गुणा करेंगे तो ये 24 हो जाएंगे उसके बाद में लिखेंगे माइनस में 8 फिर यहाँ पर 14 को हम 4 से गुणा करेंगे 4 को 4 से गुणा किया तो 16, 4 को 1 से गुणा किया तो 4 और 180 इसमें प्लस कर देंगे तो 5 फिर इसके बाद में आएगा 24 उसके बाद में आएगा माइनस में 8 माइनस के संख्या को अधार में से माइनस करेंगे तो यहां पर आजाएगा 56, यहां पर आजाएगा 23, और 10-8 यह रजाएगे 2, अब अधार में 1 0 है, तो यहां से भी 1-1 संख्या भी को लिखना है हमें, यहां पर 1 की संख्या है 2, तो हम लिखेंगे 2, यहां से 1 संख्या 3, यह लिखें 3, 2 को 6 में प्लस कर देंगे, तो यहां जाएगे आठ और पांच का लिखेंगे पांच, 5832, यह इसका अन्सुरा जाएगा. चलिए इसके बाद में सुरू करते हैं क्यूसर नमबर 20 जो इसका last क्यूसर है क्यूसर नमबर 20 इसमें 3 संख्य एक जिस यह निन्यार में तो 3 संख्य एक जिस यह हमारे पास में तो हम 3 संख्य लिखेंगे संख्य हमारे जिस यह निन्यार में उसके बाद में लिखना है 99 में और उसके बाद में लिखना है 99 में विचलन से पहले अधार लेंगे तो 100 के नजदी के ये से भी तो अधार 100 ले सकती है उपादर अंक एक लेंगे 100 को एक से गुणा किया तो 100 आजाएगा सो से ये माइनस एक कम है ये भी माइनस एक और ये भी माइनस एक फिर यहाँ पर कोई भी एक संग खेलेंगे निन्याण में और उसके बाद में उसके सामने वाली को नहीं जोड़ना है नीचे वाली दोनों माइनस में तो माइनस एक और माइनस एक लिखेंगे और यहाँ पर उपादार अंक एक है तो एक का स्क्वाइर लिखेंगे स्लेस यहाँ पर उपादार अंक लिखेंगे ब्रेकिट में अंदर माइनस एक को माइनस एक से गुना किया तो प्लस में एक आएगा माइनस एक को माइनस एक से गुना किया प्लस एक आएगा तो इस तरह से संख्याओं को गुणा करना है फिर स्लेस काचिन लगाएंगे फिर तीनों संख्याओं को continue गुणा करेंगे तो माइनिस के चिन तीन बार है तो माइनिस में उत्तर आएगा तीन बार एक को गुणा किया जाए तो एक याता है अब यहाँ पर एक का स्क्वाइर एक की होगा कोई मतलब नहीं है 99 में से एक कम करेंगे तो 98 में फिर उसमें से एक कम करेंगे तो सित्याण में यहाँ जाएगा सित्याण में यहाँ पर एक दो यह तीन हो जाएंगे इस संख्या में से इसको माइनस करना पड़ेगा लेकिन इस संख्या में से फिर एक कम करेंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे दो और यहाँ पर हम लिखेंगे सो में से माइनस एक करेंगे क्योंकि अधार में से माइनस करना पड़ता है तो यहाँ पर 100, हमारे पास में सित्यान में है, इसको लिखेंगे सित्यान में, यहाँ पर 2 है, तो इसको लिखेंगे 2, और यहाँ पर 100-1 लिखेंगे, तो यह आ जाएगा निन्यान में, अब यहाँ पर देखे, अधार में 2 0 है, तो सभी संख्या हैं 2 2 निची, यहाँ पर 2 ह नहीं है तो इसके पहले एक 0 लगा देंगे अब सभी संख्या दो-दो हो गई तो इनको सेम टू-सेम लिखेंगे सित्याण में 0-2 और लास्ट वाली लिखेंगे निन्याण में यह इसका अन्स्वरा जाएगा तो यह लास्ट क्यूशन था क्यूशन नमबर 20 तो इस वीडियो में आपको सभी क्यूशन है वो सरल करके बताएं हैं एक एक करके सभी क्यूशन मेंने 20 तक सरल कर दिये इसमें और सभी में आपको बताएं हैं अगर मेरे क्यूशन आपको अच्छे लगे तो इस वीडियो को ल मिलते हैं next video में